नमस्कार दोस्तों आपका एक बर फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों अगर आप करना चाहती है अपने पती को अपने वश में तो आज का ये वीडियो आपके लिए है क्या आपके पती आपको बहुत परिशान करते हैं आपकी कोई भी बात नहीं मांत हर बात में आप दोनों की लड़ाई होती रहती है जगड़े होते रहते हैं आपसी कलह की वज़े से आपके घर की शांती चली गई है तो दोस्तों आप अपने पती को अपने वश में कर सकती हैं जी हां दोस्तों एक ऐसी अगोर क्रिया है जिसके द्वारा आपके पती आप की हर बात मानेंगे घर में जो भी कलह कलेश हो रहा है वो सब खतम हो जाएगा सुख शांती फिर से वापस आ जाएगी अगर आप अपने पती से सच में प्यार करती हैं और वो चाहती हैं कि वो भी आप से प्यार करने लग जाएं तो आप इस क्रिया को जरूर कीजिए क्योंकि ये क्रिया आपके पती के मन में आपके लिए बहुत सारा प्यार पैदा करेगी और वो आपकी हर बात मानना शुरू कर देंगे तो दोस्तों क्या है ये क्रिया आइए देखते हैं इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा कोई भी स्टेप मिस्स मत कीजिएगा क्योंकि सारे स्टेप्स बहुत जादा इंपोर्टट एं अगर आपको कितनी खरीत نہ है दो बहुत बता देती हूं अपका वजन आपको करना है जितना भी आपका वज़न है इसकी आधे वजन की, मान लीजी अगर आपका वजन 60 किलो है तो आपको उसका आधा याने की 30 किलो का आपको काली दाल अपने घर में खरीद के ले आनी है, शुक्रवार के दिन, शुक्रवार की पूरी रात आपको उसे अपने घर में रखना है, शनिवार के दिन आपको उस दाल के साथ हिस्से करने हैं, यानि कि साथ हिस्से करने के बाद आपको जो पहले तीन हिस्से हैं वो ले जाने हैं और किसी भी मंदिर के बाहर जो गरीब लोग बैठे होते हैं, आपको उन्हें दान में दे देने हैं, बाकी के जो चार हिस्से होंगे, उस चार हिस्से को आपको अभि कि दिन करना है दोस्तों शाम के समय सात बजे के बाद सात बजे के बाद काली डाल अपने सामने रखकर बैठ जाए और इस मंत्र को 108 बार भूले और काली डाल के उपर फूख दें उसके बाद आप किसी चौराहे पर जाएं आपके घर के पास में जो भी चौराहा हो वहां पर जाकर आपको एक हिस्सा अपने पीछे फीखना है यानि कि आप जहां जब जा रहे होंगे चौराहे पर तो चौराहे पर चलते चलते आपको जो आपके चार हिस्से बचे हुए तो उसमें से एक हिस्सा अपने पीछे की तरफ फीख देना है और पीछे पलट कर दोस्तों आ अगली सुबह से आपके पती का रूप बदला हुआ होगा आपके पती आपकी हर बात मानने लग जाएंगे उनके मन में भी उतना ही प्यार आजाएगा जितना प्यार आप से करती है और वो आपकी हर बात मानेंगे आपके वश में हो जाएंगे दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि मंत्र कौन सा है जिससे आप काली डाल को अविमंत्रित करेंगे उसके लिए आपको हमारे नबर पर कॉल लगाना होगा हमारा नबर आपको वीडियो की स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा उस नंबर पर कॉल करके आप मंत्र जान सकती हैं और उस मंत्र के द्वारा अपने पती को अपने वश में कर सकती हैं दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद